बहुत समय पहले की बात है, किसी गाव में एक गरीब ब्रामन रहता था. एक दिन उस ब्रामन के घर कुछ अतिथी आए. ब्रामन की स्थिती इतनी खराब थी कि उन अतिथियों को खिलाने के लिए घर में अनाज तक नहीं था. इस स्थिती को लेकर ही ब्रामन और उसकी पत्नी के बीच थोड़ी कहा सुनी होने लगती है. ब्रामनी कहती है. तुम्हें पेट भरने योग्या अनाज कमाना भी नहीं आता है. इसी का नतीजा है कि आज घर में अतिथी आख़डे हुए हैं और हमारे पास उन्हें खिलाने के लिए कुछ भी नहीं है. इस पर ब्रामन अपनी पत्नी से कहता है कल कर्क संक्रान्ती है. मैं कल भिक्षा लेने के लिए दूसरे गाव जाऊंगा. वहां एक ब्रामन ने मुझे आमंत्रित किया है. वह सूर्य देव की तृप्ती के लिए कुछ दान देना चाता है. तब तक जो कुछ भी घर में हैं, उसे आदर सत्कार के साथ अतिथियों के सामने रखो. ब्रामन की यहाँ बात सुनकर ब्रामनी कहती है, तेरी पत्नी होकर मैंने कभी सुख नहीं भोगा है. न कभी खाने को मेवा मिष्ठान मिला, नहीं धंके वस्त्र और आभूशन. आज तु कह रहा है कि जो भी घर में पड़ा हो, वो अतिथियों के समक्ष रख दो, जब कुछ है ही नहीं, तो मैं उनके सामने क्या रख दूँ? पड़े हैं, तो बस एक मुठी तिल. तो क्या अतिथियों के सामने सूखे तिल रखना अच्छा लगेगा? यहां है कि इच्छा के अनुसार किसी भी मनुष्य को धन की प्राप्ती नहीं होती है. जरूरी है तो पेट भरना और पेट भरने योग्य अनाजतों मैं ले ही आता हूँ. अधिक धन की चाहत अच्छी नहीं. ऐसी इच्छा का तुम्हें त्याग कर देना चाहिए. अधिक धन की इच्छा के चक्कर में मनुष्य के माथे पर शिखा बन जाती है. माथे पर शिखा वाली बात सुन ब्रामनी बड़े ही आश्चरी से ब्रामन से पूछती है. अधिक धन की इच्छा में माथे पर शिखा हो जाती है. मैं कुछ समझी नहीं. जो भी कहना है, खुल कर कहिए. ब्रामनी के इस सवाल का जवाब देने के लिए ब्रामन अपनी पत्नी को शिकारी और गीदर की एक कहानी सुनाता है. ब्रामन कथा की शुरुआत करता है. अपना धनुष उठा लेता है. और कमान खीचते हुए सुवर पर निशाना लगा देता है. डॉट कमान से निकला हुआ तीर तीवर गती से सुवर को घायल कर देता है. घायल होने पर सुवर चिंधरता हुआ शिकारी पर पलत्वार कर देता है. सुवर के तीखे दान्तों से शिकारी का पेट फट जाता है. इस तरह शिकार और शिकारी दोनों का ही अंत हो जाता है. इसी बीच खाने की तलाश में भकता हुआ एक भूखा गीदर वहां से होकर गुजरता है, जहां शिकारी और सुवर का शव पड़ा हुआ था. बिना मेहंत इतना सारा भोजन देख गीदर मन ही मन बहुत खुश होता है और मन ही मन सोचता है कि आज तो ईश्वर की बड़ी कृपा हुआ जो इतना अच्छा और अधिक भोजन एक साथ मुझे मिला है. मैं इसे धीरे-धीरे और आराम से खाऊंगा ताकि लंबे समय तक मैं इसे उप्योग में लाऊंगा. इस तरह मैं इस भोजन के साथ लंबे समय तक अपनी भूग को शांत रख पाऊंगा डॉट इन सभी बातों पर विचार करते हुए गीदर सबसे पहले छोटी-छोटी चीजों को खाना शुरू करता है. तभी उसे शिकारी के मृत शरीर के पास धनुष पड़ा दिखता है. गीदर के मन में पहले उसे ही खाने का विचार आता है और वहाँ धनुष पर चड़ी डोर को चबाने लगता है डॉट गीदर के चबाने से धनुष पर चड़ी डोर तूट जाती है और डॉट दोर के तूटने से धनुष का एक सिरा वेक के साथ गीदर के माथे को भेदता हुआ उपर निकल आता है गीदर के माथे को भेद कर धनुष का जो सिरा गीदर के सिर पर निकल आता है वह ऐसा प्रतीत होता है, मानो गीदर के माथे पर शिखा निकल आई हो घायल होने के कारण कुछ देर बाद गीदर की भी मौत हो जाती है इतना कहते हुए ब्रामन कहता है, ब्रामनी इसलिए मैं कहता हूँ कि जरूरत से अधिक लोब से माथे पर शिखा आ जाती है यह कथा सुनने के बाद ब्रामनी कहती है, ठीक है अगर ऐसी ही बात है, तो घर में जो मुठ्थी भर तिल पड़े हैं, उन्ही को मैं अतितियों को खिला देती हूँ ब्रामनी की यह बात सुनकर ब्रामन संतुष्ट होता है, और भिक्षा मांगने के लिए घर से बाहर निकल जाता है वहीं ब्रामनी भी घर में पड़े तिल को धूप में सुखाने के लिए फैला देती है तभी कही से एक कुत्ता आ जाता है और उन्साफ तिलों पर पेशाप कर देता है, जिससे सभी तिल खराब हो जाते है तिल के खराब हो जाने पर ब्रामनी काफी परेशान हो जाती है, और सोचती है यही तो तिल थे, जिन्हें पका कर मैं अतितियों को खिला सकती थी अब मैं क्या करूँ? काफी देर सोचने के बाद ब्रामणी को एक तरीका सूझा डॉट उसने सोचा कि अगर वह गंदे तिलों के बदले साफ तिल देने की बात कहेगी तो कोई भी आसानी से मान जाएगा साथ ही किसी को भी इन तिलों के खराब होने की बात पता नहीं चलेगी इस विचार के साथ वह उन तिलों को लेकर घर घर घूमने लगी ब्रामणी की यहाँ बात सुनकर एक महिला वह तिल लेने के लिए तैयार हो गई लेकिन उस महिला का पुत्र अर्थशास्त्र पढ़ा हुआ था उसने अपनी मा से कहा कि इन तिलों में जरूर कोई न कोई खोट होगी वरना कौन साफसुत्रे तिलों को गंदे तिलों के बदले देने के लिए तैयार होगा पुत्र की यह बात सुनकर महिला ने ब्रामनी के तिलों को लेने से मना कर दिया कहानी से हमें यह सीख मिलती है हमारे पास जो भी होता है हमें उसी में सुखी रहना चाहिए किसी के पास ज्यादा चीज देख कर दुखी नहीं होना चाहिए कहानी अच्छी लगी हो तो मेरे इस चनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना कहानी सुनने के लिए धन्यवाद